दोस्तों, आज आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग एक ऐसा काम करते हो, आप लोगों का जो भी लोन का अमाउंट है, साथ ही साथ जो Penalty है, पहले तो बात आप लोगों को बता दो, Penalty जितना लगा हुआ है वो तो हट ही जाएगा, साथ ही साथ जो लोन का अमाउंट है उसमें भी आप लोगों को जो है 50 टू 60% डिस्काउंट देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को वो ऐसा एक काम करना होगा जो कि आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा, जो कि आप लोगों को जानना जरूरी है। इसलिए सभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि वीडियो पूरा एंड तक देखना है आप लोगों को बिना स्किप किए हुए। अगर आप लोग नए हो, अभी तक सब्सक्राइब बटन प्रेस नहीं किया तो सभी से मैं रिक्वेस्ट करूँ कि सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें। इससे क्या होगा, जो भी लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा इंस्टेंटली आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। दोस्तों यहां पर आप लोगों को बता दूं कि जो भी लोन आप लोग लिए हो, आप लोग ओवरड्यू कर देते हो, आप लोग डिफॉल्ट हो जाते हो, तो क्या होता है कि आप लोगों का जो भी लोन का अमाउंट होता है उस, उसके ऊपर क्या होता है कि कुछ पेनल्टीज लगा देते हैं वो लोग। मानो कि पाँच हज़ार का आपने लोन लिया या फिर दस हज़ार का लोन लिया, तो Penalty लगा के क्या करते हैं कि वो अमाउंट बढ़ के चला जाता है, पाँच हज़ार का सात हज़ार चला जाता है, कभी दस बारह हज़ार भी हो जाता है। तो यहाँ पर आप लोगों को पता है कि एनबीएफसीज बोलिए या फिर जो भी है एजेंट्स बोलिए या फिर जो भी आरबीआई का रूल्स कोई भी फॉलो नहीं करता है, क्योंकि आरबीआई के रूल्स के अनुसार यहाँ पर लिखा होता है कि अब यहाँ पर आरबीआई क्या लिखा है, क्या बोला है, वो आप लोगों को शायद पता होगा, अगर नहीं पता है तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आरबीआई ये कहता है कि जो भी लोन का ओवरड्यू होगा और वहां पर कोई भी बंदा अगर डिफॉल्ट करता है तो वहां पर जो भी पेनल्टीज लगाया जाएगा वो एक रीजनेबल Penalty होना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो लोग अपना एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम बनाकर आप लोगों के ऊपर जो है वो पैसा थोप दे और आप लोगों को पेमेंट करने के लिए मजबूर कर दे। ऐसा कर नहीं सकता। आरबीआई की तरफ से ये जो है साफ तौर पे वहां पे मेंशन किया हुआ है। लेकिन कोई भी बैंक बोलिए, कोई भी एनबीएफसी बोलिए, कोई भी एजेंट बोलिए, जो भी फाइनेंशियल स्टेट्स में जुड़े हुए हैं, कोई भी आरबीआई का रूल्स फॉलो करता नहीं है। यहां पर आप लोगों को अच्छे से पता होगा कि अगर आप बैंक का मतलब बैंक में अगर आप कोई भी डिपॉजिट करने जाते हो, मतलब बैंक से अकाउंट खोलने के लिए जाते हो, तो वहां पर क्या होता है कि एक बोला जाता है कि हमारा बैंक का एक ये क्राइटेरिया है, आपको दस हज़ार जो मेंटेन करना पड़ेगा या फिर तीन हज़ार जो है मेंटेन करना पड़ेगा। अब हर इंसान के बस में ये नहीं होता है कि भाई वो दस हज़ार जो मेंटेन कर सके, तो इसीलिए आरबीआई वहां पर जो है कुछ नियम बनाया है कि अगर मानो कोई भी बंदा यहां पर नॉन मेंटेनेंस के चार्जेस वहां पर दे नहीं पाया, मतलब जो पैसा है वो वहां पर रख नहीं पाया, तो बैंक्स क्या करते हैं वो पैसा को डिडक्ट करता ही है। मतलब दस हजार अगर रखना चाहिए लेकिन वहां पर है सात हजार, तो पैसा जो है वहां पर डिडक्ट होगा और अच्छा खासा डिडक्ट करता है, पांच सौ, छह सौ, हजार रुपए तक जो है डिडक्ट कर देता है एक एक महीने के लिए, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है कि कभी कभार जीरो बैलेंस भी हो जाता है तो वहां माइनस में चला जाता है, जो कि माइनस कर ही नहीं सकता। चार्जेस लगा रहा है वो अलग बात है, लेकिन माइनस कर ही नहीं सकता, जो नेगेटिव बैंक बैलेंस चला जाता है वो कर ही नहीं सकता, जो कि आरबीआई के गाइडलाइंस में लिखा है। लेकिन कोई फॉलो करता है क्या? कोई भी फॉलो नहीं करता है, कोई भी बैंक फॉलो नहीं करता। ले उसी तरीके से एनबीएफसीज भी यहां पर कुछ ऐसे रूल्स एनबीएफसीज के ऊपर भी है, क्योंकि वो आरबीआई से लाइसेंस्ड है।
अगर वो यहाँ पर फॉलो नहीं करेगा तो आरबीआई क्या करेगा, उनके ऊपर पेनल्टीज लगाएगा। तो इनका डर उनके मन में है ही, ठीक है, आरबीआई का डर तो है सभी के मन में, जो भी एनबीएफसी बैंक्स है। अब आप लोगों को करना क्या है वो आप लोग समझो। सबसे पहले मानो कि आप लोग पेमेंट करना चाहते हो, आपके पास पैसा है, आपने लिया था लोन पांच हजार का या फिर दस हजार का, आपके पास पेमेंट आ चुका है, लेकिन वो Penalty बढ़ा के चला गया है पंद्रह से बीस हजार। अब पंद्रह से बीस हजार तो आप देने वाले हो नहीं, और दे दोगे भी क्यों? मानो कि आप लोग लेट किए हो, उसका Penalty लगा पांच सौ हजार रुपए, बारह सौ रुपए Penalty लगा, चलो मन, माना जा सकता है। लेकिन यहां पर जो Penalty लगा रहे हैं पांच हजार का दस हजार बना दे रहा है, पेनल्टीज कितना अमाउंट में बढ़ा रहे हैं और कितना अमाउंट में वो लोग लगा रहे हैं, आप लोग, आप लोगों को ये देखना है। आप लोगों को यहां पर बोला जाएगा कि आपको पेमेंट करना ही पड़ेगा, लेकिन आप लोगों को एक ही बात पे अड़े रहना पड़ेगा कि मैं इतना पेमेंट करूंगा, अगर लेना है तो लो, नहीं लेना है तो भाई भाड़ में जाओ, एक भी रुपया मैं देने वाला नहीं हूं, मेरे पास इतना ही पैसा है, मैं पेमेंट करना चाहता हूं, सेटलमेंट करना है तो करो, नहीं करना है तो भाई भाड़ में जाओ, मैं एक भी पैसा देने वाला नहीं हूं। ये बात जो है आप लोगों को बार बार जो है कंपनीज के साथ बोलना है, मतलब फोन करके बोलिए या फिर मेल के थ्रू आप उनको बोलते रहिए, ताकि क्या होगा कि वो लोग इरिटेट हो जाए। जिस तरीके से आप लोगों को वो कॉल कर करके कर करके रिमाइंडर कर करके आप लोगों को इरिटेट कर देता है, तो उसी तरीके से आप लोगों को भी उसको परेशान करके रखना होगा और आप लोगों को एक टाइम पे वो जो है देखने को मिलेगा Penalty तो डिस्काउंट मिलेगा ही, साथ ही साथ आप लोगों का लोन का फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट जो है डिस्काउंट होगा। अब वो कैसे होगा, मानो कि आप लोग पेमेंट करना चाहते हो, पेमेंट करने नहीं दे रहे क्योंकि वो लोग Penalty हटा नहीं रहा है। अब Penalty हटाएगा ये यहाँ पर आरबीआई ने बुलाया है कि भाई Penalty इस तरीके का लगा नहीं सकता, कस्टमर के ऊपर है कि वो Penalty पेमेंट करेगा या फिर नहीं करेगा, वो अपना एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम बना नहीं सकता, तो ये कर रहा है कि इलीगल काम। अब आप लोगों के पास अगर कोई भी जान पहचान वाला कोई भी एडवोकेट है या फिर रिश्तेदार में हो सकता है या फिर आप हायर भी कर सकते हो कोर्ट में जाके, तो वहां पर आप लोग अपना प्रॉब्लम बताइए। सिर्फ एक legal notice आपको सर्व करवाना है, बस एक legal notice जो कि आप लोगों के नाम पे होगा, और क्या होगा, कंपनी के ऊपर जो है वो legal notice भेजेगा कंपनी के पास, ठीक है। अगर मानो आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन ले रहे हो और वो क्या करते हैं, वो दूसरे बैंक से लिंक्ड होते हैं ना, कुछ ऐसे देखे होंगे कि legal notice आता है, कोई बैंक का नाम होता है उसमें, आप तो बैंक से लोन ले लिए, लेकिन क्या करते हैं एनबीएफसी वो बैंक से लोन लिया था, अब वो बैंक से आप लोगों के पास जो है नोटिस आ रहा है, तो आप डायरेक्टली उस बैंक को भी legal notice भेज सकते हो, या फिर जो भी बात है वो बैंक के साथ बात कर सकते हो कि मुझे इतना सेटलमेंट करना है, मैं पेमेंट करना चाहता हूं, लेकिन करने नहीं दे रहा है। तो यहां पर आप लोगों को हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बता रहा हूं, बहुत सारे ऐसे लोग इसके ऊपर जो है यही ट्रिक्स अपनाकर बहुत सारा अमाउंट और डिस्काउंट तो कर ही लिया है, साथ ही साथ Penalty भी हटा लिया है। तो ये जो चीज है आप लोगों को बता दिया कि आप लोगों को एक ही बात जो है बार बार उनको बोलना है, इरिटेट कर देना है, फोन पे फोन, मेल पे मेल आपको करना ही पड़ेगा। साथ ही साथ क्या करना पड़ेगा कि जो भी बैंक से आप लोगों को पता चल रहा है कि ये बैंक से लोन लोन है इसका, ठीक है, आपके पास legal notice आया तो आपको पता चल जाएगा, तो उसी बैंक को आप कॉन्टेक्ट करो।
ठीक है, अगर नहीं सुनता है तो आप एक legal notice सर्व कर दो। legal notice पे लिखा होगा ये कि मेरा जो क्लाइंट है, जो एडवोकेट लिखेगा, मेरा जो क्लाइंट है वो पेमेंट करना चाहता है, लेकिन आप लोग जो है पेमेंट करने नहीं दे रहे हो, इलीगल वे में आप लोग इस तरीके का जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हो, मेरा जो क्लाइंट है वो हैरेस हो रहा है, मेंटली डिस्टर्ब हो चुका है और बहुत सारे चीजें जो है वो लोग लिख कर वहां पर भेज देगा। अब यहां पर क्या होगा कि आरबीआई से लाइसेंस है, अगर आरबीआई में वहां पर लिखा है, रूल्स गाइडलाइंस है, कोई भी कस्टमर के ऊपर हैरेसमेंट कर ही नहीं सकता, चाहे वो बैंक हो, चाहे वो एनबीएफसी हो, चाहे वो रिकवरी एजेंट्स हो। अब वहां पर इलीगल वे में अगर मानो काम कर रहा है और legal notice भेज देता है तो वहां पर कंपनी के ऊपर बहुत ज्यादा जो है दिक्कत आ सकता है, क्योंकि आरबीआई के पास अगर कुछ ऐसा चला जाता है और आरबीआई को पता चलता है तो कंपनी को जो है दिक्कत झेलना पड़ सकता है। इसीलिए वो लोग क्या करते हैं कि आप लोगों का Penalty तो छोड़िए, आपका Loan का अमाउंट भी जो है वहां पर माफ कर देता है या फिर बहुत बड़ा अमाउंट डिस्काउंट पे भी दे देता है। अगर मानो दो तीन ईएमआई वो लोग आपने पेमेंट नहीं किया, मानो कि तीन ईएमआई बाकी है, तो वहां पर दो ईएमआई आपका पेमेंट कर देगा, बोलेगा माफ कर दिया, आप एक ईएमआई पेमेंट कर दो और Loan क्लोज कर देंगे। तो इस तरीके का जो है ऑफर आप लोगों को देखने को मिलेगा। बहुत सारे लोग जो है यहाँ पर इस तरीके का ऑफर लेके और वहां पे Loan क्लोज कर दिया है ऑलरेडी, ठीक है। तो आप लोग भी ट्राई करो, क्योंकि मुझे लगा कि ये जो है आप लोगों को जान मतलब पता होना जरूरी है, अगर पता नहीं होगा तो आप लोग सही तरीके का जो है काम कर नहीं पाओगे। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूलें दोस्तों। तब तक के लिए चलते हैं, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।